Dear students, welcome to Edu Hub. Edu Hub online classes में आपका स्वागत है। मैं हूं जयंत। हमने कल डिस्कस किया था दोस्तों चौहान वंश के बारे में। आज हम बात करेंगे आमेर के कछवा वंश के बारे में। दोस्तों ये मैं क्लास टेंथ की बुक से आपको पढ़ा रहा हूं और मेरा एक ही मोटो है कि आपको सारी की सारी चीजें इसी वीडियो के दौरान याद करवा दूं। आपकी सारी चीजें आपके माइंड में उतारने की कोशिश करता हूं मैं, ठीक है। तो आइए चलें सेशन स्टार्ट करते हैं। आमेर का कछवा वंश, आमेर के कछवा वंश के बारे में एक एक पॉइंट को यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। कछवा अपनी उत्पत्ति राम के ज्येष्ठ पुत्र कुश से मानते हैं, ठीक है। कछवा जो है वो अपनी उत्पत्ति किससे मानते हैं? राम के ज्येष्ठ पुत्र कुश से मानते हैं। सूर्यमल मिश्रण के, मिशन के अनुसार कुरुम नामक रघुवंशी शासक की संतति होने से यह कुरुम वंश कहलाने लगे और साधारण भाषा में उन्हें कछवा कहा जाने लगा। तो दोस्तों बस आपको तो इतना सा बात याद रखना है, कछवा जो है अपने आप को राम के ज्येष्ठ पुत्र कुश के वंशज मानते हैं। किसके वंशज? कुश के वंशज, इसलिए इन्हें कछवा के नाम से जाना जाता है। ढूंढाड़ प्रदेश में अपने साम्राज्य स्थापित करने के लिए कछवाओं को मीना तथा बड़ गुजरों के साथ में संघर्ष करना पड़ा। इनकी प्रथम राजधानी क्या थी? दौसा रही। कछवाओं की प्रथम राजधानी अगर आपसे पूछ ली जाए तो वो दौसा। जैसे मैंने आपको पढ़ाया था, मारवाड़ की प्रथम राजधानी मंडोर थी। मारवाड़ की प्रथम राजधानी मंडोर थी। राव जोधा ने जब जोधपुर की स्थापना की, मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण कराया, उसके बाद राव जोधा ने राजधानी जोधपुर को बनाया था। लेकिन मारवाड़ की प्रथम राजधानी क्या थी वो आपको ध्यान रखना है, वो मंडोर थी। तो उसी तरीके से कछवाओं की जो प्रथम राजधानी है वो दौसा रही है। प्रथम राजधानी और संस्थापक हमेशा पूछा जाता है दोस्तों। क्वेश्चन आते हैं एग्जाम के अंदर, बहुत सारे क्वेश्चंस का एनालिसिस करने के बाद ही मैं आपको ये बात बोल रहा हूं, ध्यान से सुनते रहो सारी चीजें।
तो कछवा अपनी उत्पत्ति राम के ज्येष्ठ पुत्र कुश से मानते हैं, इसलिए अपने आप को यह कुश के वंशज या फिर कछुआ के नाम से जाने जाते हैं। जब ढूंढाड़ प्रदेश के अंदर कछुआओं को अपना साम्राज्य स्थापित करना था तो इनके सामने दो बड़ी जाति थी, मीना और बड़गुजर। मीना और बड़गुजरों का जो है ढूंढाड़ के अंदर शासन था। तो इन्होंने क्या किया दोस्तों, मीना और बड़गुजरों को हराकर दौसा में अपनी प्रथम राजधानी बनाई। कछुआ प्रारंभ में चौहान के सामंत थे। कछुआ जो है वो प्रारंभ में चौहान जो वंश अभी हमने डिस्कस किया उनके सामंत थे। ग्यारह में दूल्हे राय, ग्यारह में दूल्हे राय ने बड़ गुजरों को परास्त कर ढूंढाड़ में नवीन राज्य स्थापित किया। दूल्हे राय ने ही जमवा रामगढ़ में मीनाओं को परास्त कर उसे अपनी राजधानी बनाया था। जमवा रामगढ़ में मीनाओं को परास्त किया और उसे अपनी राजधानी बनाया। 1207 ईस्वी में कोकिल देव ने आमेर में मीनाओं को परास्त करके अपनी राजधानी बना दिया। तो आपको कंफ्यूजन हो गया होगा दोस्तों, सबसे ज्यादा राजधानी यहीं पे चेंज हुई है, ठीक है। कछुआ, आमेर के जो कछुआ वंश है उन्होंने ही सबसे ज्यादा अपनी राजधानी को चेंज किया है। ध्यान से सुनना, याद करा के ही छोड़ूँगा सारी बातें। देखो, कछुआ अपने आप को किसके, राम के ज्येष्ठ पुत्र जो थे कुश, कुश के वंशज मानते हैं, इतनी बात याद हो गई आपको। उसके बाद कछुआ जब ढूंढाड़ प्रदेश में आते हैं तो यहाँ पे मीनाओं और बड़ गुजरों का शासन था। तो कछुआओं ने क्या किया कि पहले मीनाओं और बड़ गुजरों पर आक्रमण किया। तो मीनाओं और बड़ गुजरों से संघर्ष करके उन्होंने जो है दौसा को जीता और दौसा को अपनी राजधानी बना लिया। कछुआ प्रारंभ में जो है चौहान वंश के सामंत थे, तो इनकी प्रारंभिक राजधानी क्या रही, दौसा रही। फिर क्या हुआ, ग्यारह में दूल्हे राय ने बड़ गुजरों को परास्त कर ढूंढाड़ को अपनी नवीन राज्य स्थापित कर लिया। पहला था दौसा, दूसरी थी दूल्हे राय ने परास्त किया किसको, बड़ गुजरों को, और ढूंढाड़ को अपना राज्य स्थापित कर लिया। दूल्हे राय ने ही जमवा रामगढ़ में मीनाओं को परास्त कर उसे भी अपनी राजधानी बना लिया। जो तो अगर आपसे पूछा जाए कि कछवाहा वंश के संस्थापक तो आप बोलोगे दूल्हे राय। दूल्हे राय ने ग्यारह में ढूढ़ाड़ में बड़गुजरों को हराकर अपना जो है राजधानी बनाया। उसके बाद कहाँ पे? उसके बाद जमवा रामगढ़ में मीनाओं को परास्त करके उसे अपनी राजधानी बना लिया। फिर हम बात करते हैं 1207 ईस्वी में। 1207 में कोकिल देव ने आमेर के मीनाओं को परास्त कर उसे अपनी राजधानी बना लिया। किसे? 1207 में आमेर के मीनाओं को परास्त कर दिया। तो आपको अब ये बातें याद रह गई होगी। पहला क्या है? पहला, पहली राजधानी रही दौसा, दूसरी राजधानी रही ढूढ़ाड़, तीसरी रही जमवा रामगढ़ और चौथी राजधानी 1207 में कोकिल देव के द्वारा आमेर में मीनाओं को परास्त करके राजधानी बना दिया गया। क्लियर? चलो, तो आपको अगर पूछा जाए कि आमेर के संस्थापक तो दूल्हे राय, दूल्हे राय ने ग्यारह में ढूढ़ाड़ को अपनी राजधानी बनाया था। उसके बाद जमवा रामगढ़ में मीनाओं को हराकर जमवा रामगढ़ को राजधानी बनाया और 1207 में कोकिल देव के द्वारा आमेर को राजधानी बनाया गया। इतनी सी बात याद होने के बाद अब हम चलते हैं भारमल के बारे में। भारमल भारमल बहुत ही कठिन परिस्थितियों में आमेर का शासक बना था। अपनी सत्ता के लिए उसे मजबूत सहारे की आवश्यकता थी। वो मजबूत सहारा उसे मुगल शासक अकबर के रूप में मिला। तो ये जो भारमल था दोस्तों, ये ही भार दे गया, इसने ही पूरा बर्बाद कर दिया। इसने अकबर की अधीनता स्वीकार की। भारमल मुगल अधीनता स्वीकार करने वाला पहला राजपूत शासक था। कौन? भारमल। ठीक है। अकबर जनवरी पंद्रह में अजमेर की यात्रा पर आया था। अजमेर से लौटते समय सांभर में भारमल ने पंद्रह में अपनी पुत्री हरकाबाई, जिसे मरियम उजमानी के नाम से जाना जाता है, का विवाह अकबर के साथ किया। जहांगीर इसी हरकाबाई का पुत्र है। पंद्रह में सांभर में ही अपने पुत्र भगवान दास और पुत्र मान सिंह सहित इसने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली थी। तो भारमल ही ऐसा शासक था जिसने सबसे पहले मुगलों की अधीनता स्वीकार की और मुगलों के साथ में वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे दोस्तों।
अभी तक हम पढ़ रहे थे बहुत ही मेवाड़ के बारे में पढ़ा हमने, हमने मारवाड़ के बारे में पढ़ा, अब हम पढ़ने वाले हैं आमेर के कछवाहा वंश के बारे में। आपने देखा जालोर के अंदर चौहानों ने कैसा अपना जो है शौर्य दिखाया था जालोर में। उसके बाद हमने रणथंभौर के बारे में पढ़ा, लेकिन जैसे ही हम ढूंढाड़ आते हैं, ढूंढाड़ के अंदर हमने भारमल के बारे में जैसे हमने पढ़ना स्टार्ट किया, भारमल ने ही क्या किया, अपना सारा स्वामित्व जो है अपनी पूरी मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली और वैवाहिक संबंध स्थापित कर लिए अकबर के साथ दोस्तों। तो हम आमेर का कछवाहा वंश पढ़ रहे हैं। आमेर के कछवाहा वंश के बारे में हमने क्या देखा कि आमेर के कछवाहा वंश की प्रथम राजधानी दौसा रही, दूसरी राजधानी ग्यारह में दूल्हे राय ने बड़ गुजरों को हराकर किसको बनाया था, ढूंढाड़ को बनाया। फिर जमवा रामगढ़ को अपनी राजधानी बनाया और उसके बाद 1207 में कोकिल देव ने आमेर को अपनी राजधानी बनाया। फिर हम बात कर रहे हैं भारमल। भारमल ने क्या किया, मुगलों की अधीनता स्वीकार की। भारमल मुगल अधीनता स्वीकार करने वाला पहला राजपूत था। अकबर जनवरी पंद्रह में कहाँ आया था, अजमेर की यात्रा में आया था। अजमेर से लौटते समय सांभर में भारमल ने पंद्रह में अपनी पुत्री हरकाबाई का विवाह, जिसे हम मरियम उजमानी के नाम से जानते हैं, हरकाबाई का विवाह अकबर के साथ कराया और हरकाबाई का पुत्र ही जहांगीर जो था बाद में आया दोस्तों। तो हरकाबाई किसकी पुत्री थी? हरकाबाई पुत्री थी भारमल की। भारमल ने अपनी पुत्री हरकाबाई का विवाह किसके साथ करवाया? अकबर के साथ करवाया। और इस हरकाबाई को बाद में नाम परिवर्तन करके क्या कर दिया, रज आ, मरियम उजमानी, मरियम उजमानी इसका नाम रख दिया। और इसी हरकाबाई का पुत्र जहांगीर था दोस्तों, ठीक है। पंद्रह ईस्वी में सांभर में अपने पुत्र भारमल का पुत्र कौन है? भगवान दास, और अपना पुत्र मानसिंह के सहित अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली थी दोस्तों। तो अब पूरा वंश ही जो है मुगलों का ही शासन चलेगा यहाँ पे, सबने ही यहाँ पे जो है मुगलों का अधीनता स्वीकार कर ली। तो भारमल ने अकेले नहीं, देखो भारमल ने क्या किया, पहले तो अपनी अधीनता स्वीकार की, उसके बाद अपनी पुत्री का विवाह अकबर के साथ कराया जिसका नाम हरकाबाई था। उसके साथ अपने बेटे भगवान दास को भी अधीनता स्वीकार करी और उसके साथ अपने बेटे का बेटा यानी अपना पोता उस जो था मानसिंह उसको भी अधीनता स्वीकार करा दी। अब भारमल के बाद बात करेंगे भगवान दास। भगवान दास पंद्रह में आमेर की गद्दी पर बैठा।
ठीक है, इसने सरनल के युद्ध में अपनी वीरता का परिचय दिया। सात वर्ष तक पंजाब का सूबेदार रहा। पंद्रह ईस्वी में अपनी पुत्री मानवाई का विवाह जहांगीर से करा दिया। तो वो तो परंपरा इसके आ, इसके, इसके पिता ने स्टार्ट कर ही दी थी कि मुगलों के साथ ही हमें विवाह करना है। आ, तो इसने भी क्या किया, भगवान भारमल ने पहले अपनी पुत्री हरकाबाई का विवाह कराया था अकबर के साथ। अकबर का अकबर का और हरकाबाई का पुत्र जहांगीर था। अब भगवान दास ने क्या किया, अपनी पुत्री मानवाई, अपनी पुत्री का नाम क्या था भगवान दास की, मानवाई। तो मानवाई का विवाह किसके साथ करा दिया, जहांगीर के साथ करा दिया। ठीक है, खुसरो मानवाई व जहांगीर का पुत्र था। खुसरो कौन था? खुसरो जो है मानवाई और जहांगीर का पुत्र था। पंद्रह सौ उन्यासी ईस्वी में जालोर में भगवान दास की मृत्यु हो गई। अब आएगा मान सिंह। ठीक है, तो दोस्तों बहुत सिंपल है, इसमें कुछ ज्यादा हेर फेर है नहीं। पहले हमने बात की भारमल, भारमल के बाद आए भगवान दास। भगवान दास ने भी अपनी पुत्री, भगवान दास ने अपनी पुत्री मानवाई का विवाह किसके साथ, अकबर के पुत्र जहांगीर के साथ करा दिया। और मानवाई का पुत्र जो हुआ उसका नाम था खुसरो। ठीक है, उसके बाद आते हैं मानसिंह। मानसिंह केवल 12 वर्ष की आयु में ही मुगलों की सेवा में चला गया था। तो आपने देखा ही था ना, भारमल जो थे उन्होंने अपने पुत्र पुत्र जो मानसिंह को अधीनता स्वीकार करा दी थी अकबर की, तो 12 वर्ष की आयु में ही मुगलों की सेवा में चला गया। इससे अकबर और जहांगीर दो मुगल सम्राट की सेवा की। सिंपल सी बात है, इसने अकबर और जहांगीर, अकबर का पुत्र है जहांगीर, जहांगीर किसका, अकबर और हरकाबाई। हरकाबाई कौन, भारमल की पुत्री। ठीक है, भारमल की पुत्री हरकाबाई, तो अकबर और हरकाबाई का पुत्र कौन है, जहांगीर। जहांगीर की शादी किसके साथ हुई, भगवान दास। भारमल का पुत्र भगवान दास, भगवान दास ने अपनी पुत्री मानबाई का विवाह जहांगीर के साथ किया। और ये जो मानसिंह है ये तो 12 वर्ष की आयु में ही मुगलों के यहाँ चला गया था, मुगलों की सेवा करने के लिए। ठीक है, तो आगे देखो, तो इसने क्या किया, अकबर की सेवा भी की और जहांगीर की सेवा भी की। अकबर ने रणथंभौर अभियान में सुरजन हाड़ा को मुगल अधीनता स्वीकार कराने के लिए के कराने में मानसिंह ने जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ठीक है, अकबर ने जब रणथंभौर अभियान किया तब सुजन हाड़ा को मुगल अधीनता स्वीकार कराने में मानसिंह ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। गुजरात अभियान के दौरान 1573 में मानसिंह महाराणा प्रताप के पास संधि का दूसरा दूसरा प्रस्ताव लेकर गया। 1576 ईस्वी में हल्दी घाटी के युद्ध में अकबर की सेना का नेतृत्व भी किया।
यह अकबर के नौ रत्नों में सम्मिलित था। अकबर ने इसे फर्जंद, जो बेटा की उपाधि दी थी दोस्तों, और सात हज़ार का मनसब भी प्रदान किया था। पंद्रह में जब वह बिहार का सूबेदार था तो इसके पिता भगवान दास की मृत्यु हो गई और पंद्रह में इसे आमेर का शासक बना दिया गया। अभी तक की कहानी याद करो, आगे फिर और चलेंगे। हम बात कर रहे हैं मानसिंह के बारे में। मानसिंह जो है वो 12 वर्ष की आयु से ही मुगलों की सेवा में लग गया। कब से? 12 वर्ष की आयु से ही मुगलों की सेवा में लग गया। इसने अकबर और उसके पुत्र जहांगीर की सेवा की थी। अकबर और उसका जो पुत्र है जहांगीर, इन दोनों की सेवा मानसिंह के द्वारा किया गया। अकबर के रणथंभौर अभियान जो हुआ था उसमें सुरजनहाड़ा को मुगल अधीनता स्वीकार कराने में रणथम जो मानसिंह है उसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी दोस्तों, ठीक है। उसके बाद महाराणा प्रताप से संधि का दूसरा प्रस्ताव लेकर गए थे। पंद्रह में महाराणा प्रताप के पास संधि का दूसरा प्रस्ताव लेकर कौन गया था? मानसिंह गया था दोस्तों। पंद्रह ईस्वी में मानसिंह महाराणा प्रताप के साथ संधि का दूसरा प्रस्ताव लेकर गया और पंद्रह ईस्वी में हल्दी घाटी के युद्ध में अकबर की सेना का नेतृत्व किया था दोस्तों। पंद्रह में हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था, उस हल्दी घाटी के युद्ध में जो हल्दी घाटी युद्ध की रचना और उस युद्ध में भाग किसने लिया था? मान सिंह ने। इसने ही अकबर की सेना का नेतृत्व किया था। मान सिंह को अकबर ने फर्जंद या बेटा की उपाधि दी थी और सात हज़ार का मनसब भी दिया था। पंद्रह में यह बिहार का सूबेदार भी था दोस्तों, और पिता भगवान दास की मृत्यु के बाद इसे आमेर का शासक बना दिया। मानसिंह पंद्रह में उड़ीसा जीतकर पहली बार मुगल साम्राज्य का अंग बनाया। उड़ीसा को भी जीत लिया और उड़ीसा को भी मुगल साम्राज्य का अंग बनाया। मानसिंह की मृत्यु 1614 में इलिचपुर में हुई। मानसिंह विद्वानों का आश्रयदाता था दोस्तों। इसके समय समय पर मान चरित्र मान चरित्र और राज्य राज्य कोष नामक ग्रंथ रचे गए, ठीक है। मान चरित्र और महाराजकोष नामक ग्रंथ रचे गए। इसी के समय मुरारी दान ने मान प्रकाश एवं जगन्नाथ ने मान सिंह कृति मुक्तावली की रचना की थी दोस्तों। मान सिंह के समय ही रानी कांकावती ने अपने पुत्र जगत सिंह की स्मृति में जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण करवाया।
तो दोस्तों ये हम बात कर रहे हैं मानसिंह के बारे में। मानसिंह के जो दादा थे भारमल, भारमल ने 12 वर्ष की आयु में ही मानसिंह को मुगलों के अधीन कर दिया था। तो 12 वर्ष की आयु, सबसे छोटी आयु के अंदर मुगलों की, अ, मुगलों की सेवा करने कौन लग गया था? मानसिंह लग गया था। मानसिंह ने अकबर और इसके पुत्र जहांगीर दोनों की सेवा की है। अकबर के रणथंभौर अभियान के दौरान सुरजन हाड़ा को मुगलों की अधीनता स्वीकार कराने में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उसके बाद हमने क्या देखा, गुजरात अभियान के दौरान मानसिंह महाराणा प्रताप के पास संधि का दूसरा प्रस्ताव लेकर भी गया था और 1576 ईस्वी में हल्दी घाटी के युद्ध में अकबर की सेना का नेतृत्व भी किया था। दोस्तों यह अकबर के नौ रत्नों में सम्मिलित था। अकबर ने क्या किया, इसे फर्जंद बेटा की उपाधि दी। दोस्तों अकबर ने फर्जंद बेटा की उपाधि इसे प्रदान की है। उसके बाद देखो पंद्रह सौ पचानवे ईस्वी में यह बिहार का सूबेदार भी रहा। उसके बाद भगवान दास की मृत्यु के बाद इसे आमेर का शासक बना दिया। मान सिंह ने पंद्रह सौ बयानवे में क्या किया, उड़ीसा जीता और उड़ीसा में भी मुगलों के साम्राज्य को फैलाया। मान सिंह की मृत्यु 1614 में इलिचपुर में हुई थी। कहाँ पे हुई है? इलिचपुर में। मान सिंह विद्वानों का आश्रयदाता था। इसके समय मान चरित्र महाराजकोश नामक ग्रंथ लिखे गए। इसी के समय मुरारी दान एवं मान प्रकाश व जगन्नाथ ने मान सिंह कृति मुक्तावली की मुक्तावली की क्या किया था दोस्तों, रचना की थी। मान सिंह के समय से ही क्या हुआ है, कांका, रानी कांकावती ने अपने पुत्र जगत की स्मृति में जगत शिरोमणि मंदिर बनाया था। ठीक है, जगत के अपने पुत्र जगत सिंह की स्मृति में जगत शिरोमणि मंदिर कंकावती के द्वारा बनाया गया था, जो कि मान सिंह की पत्नी थी। दोस्तों क्लियर है आपको? बताओ अभी कहीं भी कोई कंफ्यूजन है तो मैं आपको क्लियर करवा देता हूँ। वैसे तो मैंने आपको एकदम स्पष्ट तरीके से याद कराया है, आपको कहीं कोई कंफ्यूजन होना तो नहीं चाहिए। अब आ जाते हैं मिर्जा राजा जयसिंह। 11 वर्ष की आयु में 1621 में जयसिंह आमेर का शासक बना। इसे तीन मुगल सम्राट जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब की सेवा करने का अवसर प्राप्त हुआ। ओहो, बहुत ही भाग्यशाली अवसर था यह कि मिर्जा राजा जयसिंह, नाम में भी तीन है, मिर्जा राजा जयसिंह। तो इसने शाहजहां, फिर जहांगीर और औरंगजेब, शाहजहां, जहांगीर और औरंगजेब की जो है सेवा की। 1623 में इसे मलिक अंबर के विरुद्ध दक्षिण में भेजा गया, जहाँ इसने अद्भुत सहारा और वीरता का परिचय दिया। सोलह में इसने उत्तर दक्षिण सीमांत में उज़बेकों के विद्रोह को दबाया। 1630 ईस्वी में जय सिंह ने खान ए खान जहाँ मोदी का विद्रोह किया गया था, उसको भी जहाँ पे लोदी का विद्रोह किया गया था, ठीक है। 1630 ईस्वी में जहाँ जय सिंह ने खाने जहाँ लोदी का विद्रोह दबाया 1636 में शाहजहां के साथ बीजापुर और गोलकुंडा अभियान में दक्षिण भारत गया दोस्तों, ठीक है। तो ये बहुत सारे अभियानों में जाता था, किसके कहने पे? शाहजहां, जहांगीर और औरंगज़ेब के कहने पे दोस्तों। 11 वर्ष की आयु में शासक बना। मलिक अंबर के विरुद्ध दक्षिण में भेजा गया 1623 में, जहाँ इसने अद्भुत साहस और वीरता दिखाया। 1629 में उत्तर दक्षिण सामंत के उज्बेकों का विद्रोह किया और 1630 ईस्वी में जय सिंह के खाने जहाँ लोदी के विद्रोह में गया दोस्तों, ठीक है। तो इस तरीके से ये तीन राजाओं के अधीन रहा है। मिर्जा राजा जयसिंह जो है वो शाहजहां, जहांगीर और औरंगज़ेब के मध्य रहा है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं मिर्जा राजा जयसिंह को मिर्जा राजा की पदवी देकर सूजा के साथ कंधार भेजा गया। उत्तराधिकारी युद्ध के समय इसे सूजा के विरुद्ध भेजा गया, जहाँ बहादुरपुर में युद्ध सोलह ईस्वी में इसने सूजा को पराजित किया। उत्तराधिकारी युद्ध के अंत में इसे औरंगज़ेब का पक्ष मिला। जयसिंह की सेना का की सैनिक योग्यता और कूटनीति से प्रभावित होकर औरंगज़ेब ने इसे दक्षिण में मराठों के विरुद्ध भेज दिया। दक्षिण में जयसिंह ने अपनी कूटनीति से शिवाजी को अकेला कर दिया और पुरंदर को जीतने में सफल रहा। जयसिंह ने शिवाजी के विरुद्ध अभियान पर जाते समय कहा था कि हम शिवा को, को वर्त के, के केंद्र की तरह घेर लेंगे। जयसिंह की कुशलता इससे बड़ा प्रमाण क्या हो सकता है कि महान मराठा शासक शिवाजी को वह रोकने में सफल रहा, जिसने अफजल खां जैसे सेनानायक को पराजित कर दिया था। अंत में शिवाजी और जयसिंह के मध्य संधि हो गई, जो कि पुरंदर की संधि के नाम से जानी जाती है। पुरंदर की संधि जयसिंह की दूरदर्शिता एवं शक्ति का पराकाष्ठा था। वह अपनी भा, अपनी भाषाओं का ज्ञाता एवं विद्वानों का सम्मान करने वाला था। प्रसिद्ध कवि बिहारी का आश्रयदाता कवि बिहारी ने बिहारी सतसई नामक ग्रंथ की रचना की है।
तो दोस्तों सवाई जो हम मिर्जा राजा जय सिंह की बात कर रहे हैं, ये बहुत प्रतापी था, बहुत सविद्वान भी था, लेकिन फायदा क्या हुआ कि जब इसने मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली तो ये मुगलों के लिए ही काम कर रहा था। ये जो भी कार्य कर रहा था तो ये केवल मुगलों के लिए ही कार्य कर रहा था। सोलह में सूजा को पराजित किया इसने, ठीक है। पहला क्या किया, सोलह में सूजा को पराजित किया। उसके बाद इसको दक्षिण अभियान में मराठाओं के विरुद्ध भेजा गया तो शिवाजी को अकेला कर दिया। पुरंदर को जीतने में भी यहाँ सफल रहा। जय सिंह ने शिवाजी के विरुद्ध अभियान पर जाते समय कहा था कि हमें, हम शिवा को व्रत के केंद्र की तरह घेर लेंगे। और जय सिंह कुशलता का सबसे बड़ा प्रमाण आपको देखने को मिलता है कि उसने महान मराठा शासक शिवाजी को भी घेर लिया था दोस्तों, ठीक है। और शिवाजी को भी रोकने में मजबूर हो गया। पुरंदर में जो है सफलता प्राप्त की थी मिर्जा राजा जय सिंह ने। मिर्जा राजा ने बिहारी, प्रसिद्ध कवि क्या था इनका, बिहारी, बिहारी को आश्रय दिया। बिहारी के द्वारा बिहारी सतसई की रचना की गई है दोस्तों। तो दोस्तों ये क्लास यहीं पे कंप्लीट करते हैं। आगे सवाई जय सिंह के बारे में हम कल डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट क्लास के अंदर हम सब डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ अगर आपको मेरी ये क्लास अच्छी लग रही है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना जरूर बनता है दोस्तों। मेरा मोटिवेशन लेवल आप हो, आप जब तक मुझे सपोर्ट करते रहोगे मैं आपको अच्छे से अच्छे वीडियो बना के देता रहूंगा दोस्तों। आज के लिए हम क्लोज करते हैं। Thank you friend, have a nice day, bye bye.